आज हम स्टार्ट करेंगे aldehydes and Ketones. Aldehyde and Ketones को कंबाइंडली हम कार्बोनिल ग्रुप भी कहते हैं या हम इसको ऑक्सो ग्रुप के नाम से भी जानते हैं। तो कार्बोनिल ग्रुप अगर हम कहते हैं, इसका अर्थ है उसमें एल्डिहाइड या कीटोन उपस्थित है। तो कार्बोनिल हुआ सी ओ और उस कार्बन पे दो ग्रुप उपस्थित हो सकते हैं, जिसमें आर अगर हम माने दोनों आर हैं, और अगर इसमें एक आर के जगह पर एक हाइड्रोजन है वो भी उपस्थित हो सकता है। तो इसमें हाइड्रोजन भी हो सकते हैं और एल्किल समूह भी हो सकते हैं। तो इसको कंबाइंडली हम कहते हैं कार्बोनिल ग्रुप्स। यहाँ हम देख सकते हैं कि अगर ये दो आर है, यहाँ पर दो एल्किल ग्रुप है, तब भी दो हाइड्रोजन है, तब भी ये कार्बोनिल समूह कहलाएगा। लेकिन अगर इस आर की जगह पर एक हाइड्रोजन उपस्थित हो तो तो ये एल्डिहाइड है, यानी इस आर की जगह पर एक हाइड्रोजन उपस्थित हो तो वो एल्डिहाइड कहलाएगा। यानी एक उधर हाइड्रोजन भी हो सकता है उस आर की जगह पर भी, इधर भी हाइड्रोजन है, लेकिन एक हाइड्रोजन कंपलसरी है यहाँ पे, तो ये हो जाएगा एल्डिहाइडिक समूह। R C H O aldehyde हुआ, और आर अगर हो, दोनों आर हो, तो वो कहलाते हैं कीटोनिक समूह। तो कीटोन हुआ जिसमें दो आर उपस्थित है और सी ओ उपस्थित है। तो aldehyde and Ketones are differentiated like this. तो आर सी एच ओ हुआ एल्डिहाइड और आर सी ओ आर हुआ कीटोन। हम देखते हैं आगे।
इनके Nomenclature के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं ट्रिवियल सिस्टम ऑफ Nomenclature, यानी जो रूढ़ पद्धति है उसके बारे में हम देखते हैं। ट्रिवियल सिस्टम ऑफ Nomenclature. अब ट्रिवियल सिस्टम ऑफ Nomenclature जो है उसमें हम ऐसे समझें कि जो ये कीटोन है या एल्डिहाइड है वो किस एसिड से अपचयन द्वारा बना है, या ये कहें कि ये जो कीटोनिक या कार्बोनिल समूह है वो ऑक्सीडाइज होकर कौन सा हमें कार्बोक्सिलिक अम्ल देता है। Let us take simple example हम लेते हैं जिसमें दोनों हाइड्रोजन एटम उपस्थित हैं आर की जगह पर, कार्बोनिल समूह है और दो हाइड्रोजन एटम उपस्थित हैं। तो इसका नाम हम जानते हैं वैसे, क्योंकि हमें तो Nomenclature देखना है ट्रिवियल सिस्टम का, तो पहले हम देखते हैं कि ये जो एल्डिहाइड है इसका जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं तो हमें जो एसिड प्राप्त होती है उसका नाम होता है फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड, तो इसके एक एसिड को हटाकर हमें एल्डिहाइड यहाँ पर लिखना है। तो हम जब यहाँ पे एक को हटाकर एल्डिहाइड लिखते हैं तो उसका नाम हो जाता है formaldehyde. This is a formaldehyde here, form an aldehyde. तो फॉर्मिक अम्ल का एक एसिड रिमूव करके जो हमें नाम प्राप्त होगा वो होगा फॉर्मल्डिहाइड। अब हम देखते हैं, दूसरा नाम देखते हैं। हमें उसी तरीके से करना है कि एक अम्ल हटाकर हमें एल्डिहाइड लिखना है। तो एक और उदाहरण लेते हैं हम, C H three C H O, यानी इसका हमें नाम निकालना है। वैसे अगर हम देखें तो हम इसका नाम यहाँ पर, अगर ये आप अभी नहीं मानिए कि आपने देखा है इसको, तो हम पहले लेते हैं इसका ऑक्सीडाइज होने पर कौन सा अम्ल प्राप्त होता है। ये मिलता है हमें एसिटिक अम्ल, और एसिटिक अम्ल में से एक एसिड हम हटा दें तो ये एसिटल्डिहाइड इसका नाम हो जाएगा।
यानी एसिड तो एज it is रह गया और एक अम्ल को हटा के हम इसका एल्डिहाइड लिख देंगे तो ये हो जाएगा नाम एसिटल्डिहाइड। तो ये बहुत बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि हम उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो एसिड होती है एल्डिहाइड या कीटोन की ट्रिवियल सिस्टम में या रूढ़ पद्धति के अंदर एक अम्ल एक एसिड को हटाकर हमें एल्डिहाइड लिखना है, तो ये हो जाएगा उसका trivial system of nomenclature. Let us take, uh, one more example. ये अम्ल है बेंजोइक अम्ल। बेंजोइक अम्ल है तो यहाँ पर ओइक एसिड यूज़ कर रहे हैं हम, तो यहाँ हमें ये ओइक रिमूव करना पड़ेगा और एसिड रिमूव करना पड़ेगा, right, and we will have benzaldehyde. तो ये है इसकी रूढ़ पद्धति जिसके आधार पे हम पहले इसके नाम लिखा करते थे। So this is trivial system of nomenclature. अब हम लेते हैं एक कीटोनिक समूह। कीटोनिक में यहाँ देख सकते हैं हम दो आर की जगह पर सी एच थ्री उपस्थित है और अब हमें इस कीटोन, कीटोन का नाम, अ, देखना है। ये डाइमिथाइल, अ, कीटोन है वैसे, तो इसमें हमें जिस प्रकार से हम नाम लिखेंगे तो कीटोन तो आपका सफिक्स आ जाएगा Ketone will be a suffix और जो ग्रुप है उनका नाम आ जाएगा इसमें, तो डाई मिथाइल कीटोन इसका ट्रिवियल सिस्टम के आधार पे नाम हो जाएगा। अब हम ले लेते हैं सी एच थ्री की जगह पर दूसरा एल्किल समूह, let us take C two H five. तो अब जो नाम होगा, क्योंकि इधर एक इथाइल है और एक मिथाइल है, इथाइल अल्फ़ाबेटिकली देखें तो पहले आता है ई से स्टार्ट होता है और जो मिथाइल है वो एम से स्टार्ट होता है और बाद में आता है अल्फ़ाबेटिकली। तो हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में इसके सब्स्टिट्यूएंट्स का नाम लिखेंगे और फिर कीटोन लिख देंगे। तो इसका नाम हो जाएगा इथाइल मिथाइल कीटोन। तो ये Ketones का Nomenclature इस प्रकार से होता है ट्रिवियल सिस्टम में। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में हमें सब्स्टिट्यूएंट्स का नाम लिखना पड़ेगा। चलिए अब मिथाइल की जगह पर हम दूसरा ग्रुप वापस से ऐड कर देते हैं, एक और C two H five. C two H five आ गए, अब दो इथाइल ग्रुप आ गए, यानी डाई इथाइल हो जाएगा ये, क्योंकि पहले मिथाइल ग्रुप था, अब हमने इथाइल लगा दिया है, दो इथाइल समूह हैं तो ये हो जाएगा डाई इथाइल। जैसे हम कीट ईथर में यूज़ करते हैं उसी प्रकार से कीटोन में भी यूज़ करते हैं, तो ये हो जाएगा डाई इथाइल कीटोन। तो जो दो ग्रुप फ्लैंक्ड हैं दोनों तरफ, उसका Nomenclature या तो अगर सेम है तो डाई लिख के करेंगे, लेकिन यदि अलग-अलग हैं तो हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में उनका नाम लिखेंगे। जैसे पहले वाले में था तो इथाइल पहले आया, फिर मिथाइल। तो ये हो गया ट्रिवियल सिस्टम ऑफ Nomenclature. अब हम आते हैं आई यू पी ए सी के आधार पे हम किस प्रकार से इनका नाम लिखते हैं। I U P A C nomenclature. पहले देखते हैं एल्डिहाइड का। तो एल्डिहाइड के लिए हमें जो एल्डिहाइड का ए एल है, this A L, इसको सफिक्स के रूप में यूज़ करते हैं। तो एल्कीन प्लस एल, और क्योंकि दो वॉवल साथ नहीं आ सकते इसलिए हमें पहले वाले वॉवल को हटाना पड़ेगा जो कि ई है, तो इसका नाम हो जाएगा एल के नेल।
एल्क वो बताएगा कि कितने कार्बन एटम उपस्थित हैं और एल्केन यानी ऑल सिंगल बॉन्ड्स, तो ये हो गया एल्केन एल, एल्केन एल। तो आईयूपीएसी Nomenclature एल्डिहाइड का एल्केन एल। कीटोन का भी इसी प्रकार से है। यहाँ तो एल्डिहाइड में हम ए एल यूज़ करते हैं, लेकिन कीटोन के अंदर हम इसका suffix O N E use करते हैं। तो एल्केन प्लस ओन और ई एक वॉवल है तो वो हट जाएगा, पहला वाला वॉवल हट जाएगा, दो वॉवल का भी साथ नहीं होते हैं, तो एल्केनोन इसका नाम हो जाएगा एल्केनोन। I think समझ में आया है ये। अब उदाहरण लेते हैं अपन, C H three C O C H three. Alk कितने हैं? तीन कार्बन एटम, एक, दो और तीन, यानी ये प्रॉप हो गया। कीटोनिक ग्रुप सेकंड पर उपस्थित है, नेचुरली सेकंड पर ही होगा तो बीच में होता है हमेशा सी ओ, तो ये नाम हो जाएगा प्रोपेन ओन, प्रोपेनोन, क्योंकि ये कीटोनिक समूह है। अगर ये कॉर्नर पे होता तो ये सी एच ओ हो जाता और ये प्रोपेनैल हो जाता। Let us see this. तीन कार्बन एटम यानी प्रॉप, तीनों में सिंगल बॉन्ड्स, तो ये हो जाएगा प्रोपेन और एल, प्रोपेनैल। तो इस प्रकार से हम आईयूपीएसी में इनका नाम लिख सकते हैं, एल्केनैल एंड एल्केनोन। तो यहाँ नाम हो गया ये propanal. So this is about the IUPAC nomenclature कि हम किस प्रकार से इसके नाम लिख सकते हैं Aldehydes एंड Ketones के यानी कार्बोनिल कंपाउंड्स के। पहला देखा हमने ट्रिवियल सिस्टम और दूसरा हमने देखा आईयूपीएसी Nomenclature. अब हम देखेंगे इसकी नेक्स्ट क्लास में, इसके आगे हम पढ़ेंगे।